हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं, अगर आप भी अपने किसी भी फ़ोन में जैसे कि ओप्पो, वीवो, सैमसंग, रियलमी या एमआई के फ़ोन में Google Indic Keyboard इस्तेमाल कर रहे हो और आप उसकी थीम यानी कि कलर चेंज करना चाहते हो, उसे ब्लैक करना चाहते हो, येलो करना चाहते हो, वाइट करना चाहते हो या उस पर अपना फ़ोटो ही लगाना चाहते हो, तो कैसे करा जाता है, कैसे इसका सेटिंग करा जाएगा, आइए आज की इस वीडियो में हम आपको समझाते हैं। तरीका एकदम सिंपल है। यहाँ पे आपको सबसे पहले अपने प्ले स्टोर में जाना है। यहाँ पे आपको Google Indic Keyboard सर्च कर लेना है और यहाँ पे आपको इसे ओपन कर लेना है। आपके पास ऐसा पेज आ जाएगा। अगर आपको यहाँ पे ये वाला पेज नहीं मिल रहा है तो आप जाइए अपने मोबाइल की सेटिंग्स में। यहाँ पे आपको मिलेगा एक ऑप्शन एडिशनल सेटिंग और आपको एक ऑप्शन ढूंढना है लैंग्वेज एंड इनपुट। ये चीज़ मेन है, हमारी कीबोर्ड की सेटिंग होती है। यहाँ पर आप इस पर टच कर लीजिए। फिर आपको मिलेगा यहाँ पे मैनेज कीबोर्ड, इस पर टच करिए और यहाँ पे आपके कई सारे कीबोर्ड यहाँ पे शो करा देंगे, तो सारों को बंद कर दीजिए और बाकी Google Indic Keyboard को चालू कर लीजिए। तो यहाँ पे हम आपको दिखा देते हैं, पहले आप सारे चालू कर लीजिए और फिर Google Indic Keyboard को चालू करिए, बाकी सबको बंद कर दीजिए। फिर सेटिंग्स पे टच करिए और वही पेज आपके पास फिर से आ जाएगा। अब यहाँ पे आपको मिलेगा तीसरे नंबर पे कीबोर्ड, तो कीबोर्ड ऑप्शन पे टच करिए। सबसे ऊपर आपको मिल जाएगा यहाँ पे फ़ोटो या थीम, इस पे टच करिए और यहाँ पे आपको कुछ ऑप्शन मिल जाएंगे। देखिए, अगर आप अपना फ़ोटो लगाना चाहते हैं तो आप माई इमेज पे टच करें, अपना फ़ोटो सेलेक्ट करिए जैसे कि ये वाला, और नेक्स्ट वगैरह कर लीजिए, आपका फ़ोटो लग जाएगा। डन पे टच कर लीजिए, हमारा फ़ोटो लग गया है। पर यहाँ पे अगर आप कलर या थीम चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पे कई सारे थीम दे रखी है, जैसे कि ये, ये, ये सारे थीम यहाँ पे दे रखी है, आप कोई भी इसमें सिलेक्ट कर सकते हैं। और यहाँ पे हम इसे पूरी तरीके से ये कर देते हैं, ये वाला कर लिया हमने। हम कोई और कलर भी कर सकते हैं जैसे कि ब्लैक, तो हम ब्लैक ही कर देते हैं और बैक कर देते हैं। तो हमारी सेटिंग्स कंप्लीट हो चुकी है और हम मैसेज में जाते हैं, प्लस के आइकन पर टच करते हैं और कीबोर्ड ओपन करेंगे तो हमारे पास हमारा ब्लैक कीबोर्ड शो कराने लग जाएगा। ऐसे आप इसको इस्तेमाल करें और अपने कीबोर्ड का कलर चेंज करें। वीडियो पसंद आई है वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। किसी तरह की दिक्कत आ रही है तो कमेंट बॉक्स आपको चैनल के नाम के नीचे मिल जाएगा।